Hello friends, good morning. मैं Guddu Sinha GS competitive class में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का हमारा टॉपिक है CDP का ही एक टॉपिक है। इसके पहले वाले टॉपिक में इसके बारे में कुछ हम लोगों ने जाना था समाजीकरण के बारे में, यानी समाजीकरण में किस प्रकार से परिवार का योगदान होता है, इसके बारे में हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में देखा था। आज का क्या क्लास है तो प्रक्रिया एवं परिभाषा, यानी समाजीकरण की प्रक्रिया किस तरह से होती है और उनकी परिभाषाओं के बारे में आज हम लोग जानेंगे। अगर प्रीवियस वीडियो आप लोग नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, आप लोग उसे देख सकते हैं। यानी समाजीकरण में किस प्रकार से परिवार का योगदान होता है, माता-पिता का योगदान होता है, सगे संबंधी का योगदान होता है, ये सारे टॉपिक पे पिछले वीडियो में चर्चा किया गया था। आज का टॉपिक है उनके प्रक्रिया, यानी किस तरह से समाजीकरण की प्रक्रिया यानी प्रोसेस होती है और उनके क्या-क्या परिभाषाएं हैं, यानी कौन-कौन से मनोवैज्ञानिक ने क्या-क्या परिभाषा दिया है, आज इसके ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगेगा प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आप लोग सोच रहे हैं कि समाजीकरण किस क्लास के लिए होगा, अगर आप लोग ctet की तैयारी करें तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। उसके साथ ही साथ अगर बीएड कर रहे हैं, D.led कर रहे हैं या किसी भी टीचिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सारे में इस टॉपिक से प्रश्न बनते हैं। इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Now start the video. ठीक है, सबसे पहले जानते हैं मानव के बारे में। क्या है मानव? मानव एक सामाजिक प्राणी है। आप लोग सभी को जानते हैं कि मानव क्या एक समाज में रहता है। इसका मतलब क्या है तो सामाजिक प्राणी है। वह समाज में रहता है, अपना विकास करता है। यानी मानव का विकास कहाँ होता है तो समाज में होता है, समाज में रहता है, समाज में विकास होता है। समाज के बिना कहा गया है, समाज के बिना उसका विकास असंभव है। यानी मानव को अगर हम जंगल में रख देते हैं तो जंगल की तरह यानी जानवरों की तरह रहने लगेगा। वही बतलाया गया है कि मानव है जो समाज के बिना उसका विकास संभव नहीं है। यानी कहने का मतलब समाज में रहता है, सामाजिक बनता है तथा वह समाज के परंपराओं, विचारों, रहन सहन के तरीके को अपनाता है। यानी जिस समाज में रहता है वहाँ के रीति रिवाज को, रहन सहन, इस सभी विचारों को जानता है, वहाँ की परंपराओं को जानता है कि किस तरह से परंपराएं बनाई गई हैं, उनको किस तरह से पालन किया जाता है, क्या रहन सहन के तरीके हैं, सारी बातों को वह समाज से ही सीखता है।
इस प्रकार से कहा जा सकता है कि यदि वह समाज के अनुसार अपना जीवन बिताता है तो उसका समुचित विकास नहीं हो सकता है। यानी कहने का मतलब ये है कि समाज के अनुसार जिस तरह से समाज है, जैसा समाज अगर उसका अपना जीवन बिताता नहीं है, समाज के विपरीत जाता है तो उसका समुचित विकास नहीं होता है। यानी समाज के विरोध करता है, समाज के विपरीत कार्य करता है, इसका मतलब व्यक्ति सामाजिक नहीं है। है तो व्यक्ति, है तो मानव ही, लेकिन उसके अंदर सामाजिक गुण नहीं होते हैं। इस प्रकार वह समाज के परंपराओं, मान्यताओं को अपनाकर ही सामाजिक बनता है। यानी सामाजिक बनने के लिए क्या होते हैं, जो समाज के नियम हैं, जो वहाँ के बनाए गए परंपरा है, उसको अगर मानता है तो बच्चे या व्यक्ति क्या होते हैं, तो सामाजिक कहलाते हैं। इस प्रकार समाजीकरण का अभिप्राय सीखने की उस प्रक्रिया से है जो बालक के जन्म के बाद शुरू होते हैं और जीवन भर सामाजिक गुणों और सीखने के उस व्यवहार को ग्रहण करने में लगती है। यानी कहने का मतलब ये है कि समाजीकरण वैसा एक प्रोसेस है, वैसा एक प्रक्रिया, वैसा एक स्टेज है जो जन्म से शुरू होता है और जीवन भर व्यक्ति अपने समाज में किसी न किसी तरह से कुछ न कुछ सीखते रहता है। यानी यही कह सकते हैं कि अपने जीवन के सारे गुणों को कहाँ से सीखता है, तो समाज से सीखते हैं। और बतलाएगा वह सामाजिक प्राणी में रूप परिवर्तित होने लगता है। यानी समाज के नियमों को जब वो जानने लगता है तो समाज के जो नियम है, नियम के अकॉर्डिंग वो सामाजिक बनने लगते हैं। यानी कह सकते हैं कि कोई बच्चा समाज के बारे में, समाज में रहता है तो सामाजिक नियमों को जानता है, यानी एक तरह से वो सामाजिक प्राणी में परिवर्तित होने लगा, यानी वो समाज में घुल मिल गया है। इस प्रकार यह प्रक्रिया जिसमें मानव समाज द्वारा सीखता है जो उसके आसपास के समाज में दिखता है, अर्थात कह सकते हैं कि व्यक्ति का समाजीकरण सामाजिक व्यवहार को सीखना सीखना या सिखाता है। यानी कहने का मतलब ये है कि जो समाज में वो दिखता है उसी बात को वो अमल करता है, उसी के अकॉर्डिंग वो चलता है। यानी कि व्यक्ति समाजीकरण कब होता है, जब समाज के नियमों को अपने अंदर यानी उसको बिहेवियर में यानी अपने व्यवहार में उसको उतारता है, उसके अकॉर्डिंग वो चलता है तो सामाजिक कहलाता है। यहाँ पे बहुत सारे मनोवैज्ञानिक ने समाजीकरण का अलग अलग डिफिनेशन दिए हैं। सारे डिफिनेशन को एक एक बार देख लेते हैं क्या क्या डिफिनेशन है सभी के अकॉर्डिंग। कि सबसे पहले यहाँ पे कौन आते हैं तो जॉनसन। उनके मतानुसार क्या कहा गया है समाजीकरण के बारे में? समाजीकरण एक प्रकार का सीखना है जो सीखने वाले को सामाजिक कार्य करने योग्य बनाता है। समाजीकरण क्या है? तो एक प्रकार का सीखना है, यानी एक प्रकार से वो लर्निंग है। कैसा लर्निंग है? जो समाज के कार्य को करने योग्य बन जाता है उसी को बोलते हैं समाजीकरण। यानी समाजीकरण कहने का मतलब ये है, जॉनसन के अनुसार ये कहा गया है कि जो समाज के कार्य हैं उस कार्य को वो करने लगता है, करने के योग्य बन जाता है, इसका मतलब उसके अंदर समाजीकरण का विकास हो चुका है।
दूसरे मनोवैज्ञानिक क्या हार्टन हार्टल, उनका कहने का है अर्थ क्या है, उन्होंने परिभाषा देते हुए कहा है यह प्रक्रिया जिसके द्वारा व्यक्ति अपने आप को समुदाय के आदर्श के अनुकूल बनाता है। यानी कहने का मतलब ये है कि व्यक्ति अपने आप को जिस समाज में, जिस समुदाय में रहता है उसके अनुकूल ढाल लेता है, अपने आप को बना लेता है, वो क्या कहलाता है तो समाजीकरण के प्रक्रिया कहलाती है, प्रोसेस कहलाती है। ये हार्टल एंड हार्टल के अनुसार कहा गया है जिस समाज में वो रहता है उसी के अकॉर्डिंग अपने आप को उनके अनुकूल वो बना लेता है, क्या कहलाया तो समाजीकरण कहलाए। अगला क्या है ग्रीन। ग्रीन के अनुसार क्या कहा गया है कि समाजीकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा बच्चा सांस्कृतिक विशेषताओं, निज स्वरूप और व्यक्तित्व को प्राप्त करता है। यानी कहने का मतलब ये है कि समाजीकरण के अंतर्गत बच्चा क्या है तो रीति रिवाज को, संस्कृति को, विशेषताओं को अपने हित के लिए अपने स्वरूप में उनको क्या करता है तो उनको उपयोग करता है, उनके महत्व को समझने लगता है, उनके इम्पोर्टेंट को वो मानने लगता है। ये किन के अनुसार तो ग्रीन के अनुसार कहा गया है कि जो समाज के नियम हैं उस नियमों को, विशेषताओं को या संस्कृति को, रीति रिवाज को अगर बच्चा मानने लगता है, उनके अनुसार चलने लगता है, इसका मतलब ये है कि बच्चा क्या है तो समाजीकरण के अंतर्गत आ चुका है, एक ग्रीन ने कहा था। नेक्स्ट क्या है देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे है स्वीवर्ट एवं गिलन, इनके अनुसार क्या कहा गया है, समाजीकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा लोग अपने संस्कृति के विश्वासों, विश्वासों है, अभिवृत्ति, मूल्य और प्रथाओं को ग्रहण करते हैं। यानी स्वीवर्ट एवं गिलन के अनुसार कहा गया है कि समाजीकरण वह प्रक्रिया होते हैं जिसके द्वारा मनुष्य या मानव है, लोग हैं, क्या करते हैं तो अपने संस्कृति को, अपने रीति रिवाज को, उनके अंदर जो विश्वास हैं, जो अभिवृत्तियां हैं, उस सारी बातों यानी प्रथाओं को यानी वो ग्रहण करते हैं, उस सारी बातों को मानने लगते हैं, रीति रिवाज को मानने लगते हैं। इसका अर्थ ये होता है कि वो समाजीकरण के पाठ को पढ़ चुका है, समाजीकरण के अंतर्गत वह आ चुका है। यहाँ पे कुछ एक वर्ड में बतलाया गया है, क्या बतलाए गए हैं, इन सारी परिभाषाओं से स्पष्ट होता है कि समाजीकरण के द्वारा मानव समाज में ठीक प्रकार से रहना सीखता है और समाज के नियमों तथा व्यवहार को अपनाकर अपना विकास करता है। यानी कहने का मतलब ये है कि अगर बच्चा कोई भी व्यक्ति समाज में जो नियम है उस सारे नियमों को पालन करने लगता है, उसके अनुसार वो अपने समाज के अनुसार, समाज के नियमों के अनुसार अपने आप को रहने योग्य बना लेता है, समाज के नियमों को मानने लगता है। इसका मतलब है कि समाजीकरण का प्रक्रिया उनके अंदर शुरू हो चुकी है, समाजीकरण उनके अंदर आ चुका है। अब इनकी ये तो परिभाषाएं थी, अब यहाँ पे कुछ प्रोसेस, उस प्रोसेस को भी हम लोग देखते हैं, क्या क्या प्रोसेस हैं समाजीकरण के, देखते चलते हैं। देखिए क्या प्रोसेस है।
सबसे पहले यहाँ पे बतलाया गया है कि जब बच्चा जन्म लेता है न वह सामाजिक होता है न असामाजिक होता है। सही बात है, जब बच्चा जन्म होता है उससे क्या पता है कि क्या समाज होते हैं, उसे कुछ नहीं पता होता है कहाँ वो जन्म लिया है, कुछ उसे नहीं पता होता है। वही बताया गया है जब बच्चा जन्म लेता है वह न सामाजिक होता है न असामाजिक होता है, वह धीरे धीरे वह समाज के संपर्क में आने लगता है। जैसे जैसे वो बड़ा होने लगता है वैसे वैसे उस समाज के अंतर्गत समाज के नियमों को, समाज के पहलू को जानने लगता है। वैसे वैसे उसमें सामाजिक असामाजिक गुण विकसित होने लगते हैं। बच्चा जब इस संसार में आता है तो इस समाज की रीति रिवाज परंपराओं से अज्ञान होता है। जिस समय बच्चा का जन्म होता है उसे नहीं पता है कि हम किस समाज में जन्म लिए हैं, यहाँ का क्या नियम है, किसी भी बात को नहीं जानता है, क्या यहाँ के रीति रिवाज है, कुछ नहीं जानता। सभी से क्या होता है, वो अज्ञान होता है। परंतु जन्म लेते ही उसमें सामाजिक वातावरण का प्रभाव पड़ने लगते हैं। जैसे जैसे बच्चा की आयु बढ़ने लगता है वैसे वैसे एक सामाजिक प्राणी बनने लगते हैं। बतलाया गया जैसे जैसे उनका एज बढ़ता है वैसे वैसे अपने समाज के बारे में जानने लगते हैं कि किस समाज में वो आए हैं, वहाँ का क्या रीति है, क्या नियम है, उस सारे नियमों को जानने लगते हैं। इस प्रकार वह सामाजिक रीति रिवाज परंपरा आदि को परिपक्व हो जाते हैं, यानी धीरे धीरे सारे नियमों को जान जाते हैं कि उसी नियम के अनुसार उन्हें चलना है, सारी बातों को समझने लगते हैं। आगे देखते हैं क्या है यहाँ पे। बोलते हैं समाजीकरण की अवधारणाएं, यानी किस तरह से समाजीकरण की अवधारणा यानी कंसेप्ट उनके अंदर उनके अंदर आता है, यानी बच्चा का अंदर समाजीकरण का कंसेप्ट कैसे है। जब बच्चा जन्म लिया तो उसे पता नहीं था कि उस समाज में वो आया है, कैसा समाज होते हैं, समाज क्या होते हैं, उनके कंसेप्ट क्या हैं, कंसेप्ट किस तरह से आते हैं, कंसेप्ट को समझते हैं हम लोग, देखते हैं। समाजीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जो व्यक्ति के सामाजिक प्राणी बनाता है। यानी समाजीकरण क्या है, तो बच्चा यानी किसी व्यक्ति को सामाजिक बनाने के लिए जो प्रोसेस होते हैं वही प्रोसेस क्या है, तो समाजीकरण है। इसके अभाव में व्यक्ति सामाजिक प्राणी नहीं बन सकता, यानी बिना समाजीकरण के कोई भी व्यक्ति सामाजिक नहीं बन सकता है। समाज में रह कर ही वो अपना विकास कर सकता है। सोचता है कि अगर हम जंगल में रह के समाज के बारे में जान लें तो संभव नहीं है, यानी समाज के बारे में जानने के लिए समाज में ही रहना पड़ता है। यानी सामाजिक होने के लिए समाजीकरण बहुत जरूरी है, बहुत इम्पोर्टेंट है। इन सभी परिणाम के स्वरूप सामाजिक व्यक्ति का विकास होता है। बतलाया गया है कि समाजीकरण के बाद ही व्यक्ति क्या होते हैं, तो सामाजिक होते हैं। सामाजिक प्राणी बनने की प्रक्रिया में ही समाजीकरण कहलाती है। यानी बतलाया गया है कि जिस प्रोसेस से व्यक्ति सामाजिक बनता है वही प्रोसेस कहलाते हैं समाजीकरण।
जिन पद्धति तरीकों द्वारा बालक का समाजीकरण होता है वे समाजीकरण की प्रक्रियाएं कहलाती है। यानी समाजीकरण होने में जिस प्रोसेस से हम लोग गुजरते हैं, जिस प्रोसेस को हम लोग कदम बाय कदम कह सकते हैं आगे की ओर बढ़ते हैं, वही प्रोसेस कहलाती है क्या, तो समाजीकरण की प्रक्रियाएं कहलाती है। इसमें मुख्य रूप से दो प्रोसेस होते हैं। क्या क्या प्रोसेस है? समाजीकरण की प्रथम यानी पहला प्रक्रिया है और दूसरा है समाजीकरण की गौण प्रक्रिया, यानी प्राथमिक बोल सकते हैं प्राइमरी प्रोसेस और सेकेंडरी प्रोसेस। यानी यहाँ पे दो प्रोसेस की बात की गई है, प्राइमरी प्रोसेस यानी प्राथमिक प्रक्रिया और सेकंड है गौण प्रोसेस यानी सेकेंडरी प्रक्रिया। समझते हैं कि प्राथमिक में क्या होता है और सेकंड यानी सेकेंडरी में क्या होता है। देखते हैं सबसे पहले समाजीकरण की प्राथमिक प्रक्रिया, यानी प्राथमिक यानी कहने का मतलब है प्राइमरी। प्राइमरी के अंतर्गत क्या क्या होते हैं? इस प्रक्रिया में विशेष कर बालक के पालन पोषण की विधियां की जानकारी दी जाती है। यानी प्राथमिक यानी प्राइमरी प्रोसेस में क्या होते हैं, बच्चा को यानी छोटे अवस्था, यानी इसमें छोटे अवस्था का चर्चा किया गया है कि इसमें उनके पालन पोषण के बारे में बतलाया गया है। किस तरह से सुझाव, सबसे पहला इनकी प्रक्रिया का सबसे पहला पॉइंट क्या है, सुझाव। यानी बच्चा परिवार के लोगों से जो ज्ञान प्राप्त होता है वह घर परिवार के लोगों को सामाजिक व्यवहार देखते हुए उनके सुझावों को सीखता है। यानी कहने का मतलब बच्चा पहले कहाँ से सीखता है, तो अपने परिवार से सीखता है। उनके परिवार में उनके माता पिता, दादा दादी, चाचा चाची जो भी घर में हैं उनके द्वारा वो सीखता है। फर्स्ट प्रोसेस में ही ये सुझाव यही है, उनके सुझाव उनके कहने पे, यानी उनके माता पिता बोलते हैं कि हाँ ये तुम्हारे दादा हैं, इनको प्रणाम करो, यानी समाजीकरण आया, यानी उनको सुझाव यानी एक तरह से उनको कह सकते हैं कि गाइडलाइन दिया गया। इन गाइडलाइन के माध्यम से वो समाजीकरण इन समाज के नियमों को पालन किए कि बड़ों को आदर करना चाहिए, तो एक तरह से गाइडलाइन दिया गया। घर के सदस्य माता पिता बच्चों को कुछ नियम, रीति रिवाज, मान्यताएं, परंपराओं को अपनाने को सुझाव देते हैं। ऐसा होता है कि घर के माता पिता बोलते हैं कि तुम्हारे बड़े हैं, तुम्हारे चाचा हैं, तुम्हारे दादा हैं, तुम्हारे फुआ हैं, तुम्हारे फूफा हैं, इस प्रकार से उनका रिस्पेक्ट करना चाहिए। बतलाते हैं कि ये पुराने चीज़ है, यानी यहाँ पे यानी एक तरह से उनको सुझाव दिया जाता है, बतलाया जाता है, बच्चा उस चीज़ को मानता है। एक तरह से क्या हुआ, सुझाव हुए, विचारों ग्रहण करता है। इस प्रकार वह समाज का सदस्य बन जाता है, यानी अपने माता पिता के सुझाव अपने घर परिवार के सदस्यों के द्वारा बतलाए गए बातों को मानते हैं और समाजीकरण के पहले चरण में वो पहुंच जाते हैं सुझाव के माध्यम से। सेकंड माध्यम क्या है देखते हैं। सेकंड है पालन पोषण की विधि। इसमें क्या हुआ है देख लेते हैं।
बोलते हैं पालन पोषण की विधियाँ में जब बच्चा जन्म लेता है वह असहाय होता है, सही बात है, यानी किसी दूसरे के ऊपर डिपेंड होता है, अपने आप तो सेल्फ डिपेंड तो होता नहीं है। माता पिता हैं वह व्यक्ति होते हैं जो बाल बालक का देखभाल करते हैं, यानी बालक बच्चा यानी वो किसके ऊपर डिपेंड होते हैं तो माता पिता के ऊपर डिपेंड होते हैं, माता पिता ही उनके देखभाल करते हैं, जिसमें माँ की भूमिका बहुत ज़्यादा होती है, बहुत इंपॉर्टेंट होती है। बतलाया गया है कि बच्चा के पालन पोषण में सबसे बड़ी भूमिका होती है उनकी माँ की, जो उसका पालन पोषण करती है। पालन पोषण के तरीके बालक को समाजीकरण के महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, यानी एक तरह से भी क्या है, बच्चों को पालन पोषण करना भी एक प्रकार से क्या है तो समाज के अंतर्गत ही आते हैं, समाजीकरण के अंतर्गत ही लाया गया है। देखा गया है कि पालन पोषण की विधियां द्वारा ही बालक का समाजीकरण होता है। बतलाया गया है कि जो माताएं यानी माँ लोग बच्चों को पालन पोषण करती है, एक तरह एक तरीके से क्या है तो समाजीकरण के ही ये क्या है वो तो स्टेज है। यानी कह सकते हैं कि परिवार में माता की बड़ी बहुत बड़ी भूमिका होती है समाजीकरण के पाठ पढ़ाने में। ये था उनका सेकंड स्टेप, यानी जो पहला प्राथमिक चरण थे, प्राथमिक प्रोसेस थे, प्राइमरी प्रोसेस था, उसका सेकंड स्टेप था। थर्ड स्टेप क्या है देखते हैं, अनुकरण। अनुकरण का मतलब क्या होता है आप लोग जानते हैं, यानी देखकर, अनुकरण देखकर कह सकते हैं एक तरीके से। जब बच्चा छोटा होता है वो अपने आप आसपास जो कुछ देखता है उससे अनुकरण करता है। अनुकरण समाजीकरण की प्रमुख सीढ़ी है। कहा गया है कि जो बच्चा छोटा होते हैं देख रहे हैं कि उनके पिताजी क्या कर रहे हैं, उनके बड़े भाई क्या कर रहे हैं, बड़ी बहन क्या करते हैं, उनके घर परिवार में क्या लोग करते हैं, अगल बगल के लोग क्या करते हैं, उन्हीं के देखकर वो भी बच्चा करने लगता है। यानी एक तरह तरीके से कह सकते हैं कि समाज का पहला सीढ़ी क्या है तो अनुकरण करना, यानी देखकर आगे बढ़ना। जैसे जैसे वह बच्चा बाल यानी बच्चा बड़ा होता है अपने आसपास के विभिन्न लोगों को संपर्क में आता है और उनके व्यवहार का अनुकरण करके सामाजिक बन जाता है, यानी लोगों के व्यवहारों को देखता है कि वो किस तरह के तरीके से लोगों के साथ बिहेव करते हैं, उसी तरीके से वह बिहेव करने लगता है, यानी उनके अंतर्गत एक तरीके से समाजीकरण का पहला चरण स्टार्ट हो जाते हैं। ये थे प्राइमरी प्रोसेस की कुछ टॉपिक्स। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्या है तो समाजीकरण की कौन प्रोसेस, यानी कह सकते हैं सेकेंडरी प्रोसेस। इसके अंतर्गत क्या क्या आते हैं देखते हैं हम लोग। सबसे पहले क्या है प्रतियोगिता। प्रतियोगिता क्या होती है देखिए, प्रतियोगिता क्या होती है। प्रतियोगिता का अर्थ होता है दो या दो से अधिक व्यक्ति द्वारा किसी वस्तु को प्राप्त करने का प्रयास करना, यानी कह सकते हैं दो या दो से अधिक व्यक्ति किसी वस्तु को प्राप्त करने के लिए जो कोशिश करते हुए, कोशिश क्या कहलाती है तो प्रतियोगिता कहलाती है।
प्रतियोगिता समाजीकरण को बढ़ावा देती है। हर व्यक्ति समाज में अप, अपमान, मान सम्मान और आदर चाहता है, यानी हर व्यक्ति चाहता है कि हमारी इज्जत हो, हम समाज के लिए अच्छे हो या तो कुछ अच्छा वर्क करें। इसलिए तो बोलता है कि इस कारण वह सामाजिक व्यवहार को सीखने में लगा रहता है। इसके प्राप्त करने के लिए प्रतियोगिता में भी भाग लेते रहता है। यानी समाज के लिए, समाज के नज़र में मान सम्मान प्राप्त करने के लिए, अपना मान को अच्छा करने के लिए, लोगों से रिस्पेक्ट पाने के लिए वो समाजीकरण काम करता है। समाजीकरण की प्रोसेस को सही ढंग से सीखता है और सामाजिक कार्यों में उसे लगाता है ताकि उसे लोग अच्छा कहें। तो समाजीकरण में ये भी एक कहीं ना कहीं एक उनको बढ़ावा देता है। यानी प्रतियोगिता के माध्यम से भी, अगर प्रतियोगिता यहाँ पे नहीं होती तो लोगों से क्या मतलब था कि लोग क्या करें, कुछ करें, उससे कोई मतलब नहीं है। लेकिन प्रतियोगिता के माध्यम से ही वो क्या होते हैं तो अपने आप को और बेहतर बनाते हैं ताकि सभी की नज़र में हम क्या हों तो और अच्छा कहलाएं, लोगों की नज़र में हमारे भी नाम हो। यानी एक तरीके से कह सकते हैं कि प्रतियोगिता के माध्यम से भी समाजीकरण का यहाँ पे विकास होता है। सेकंड यहाँ पे टॉपिक क्या है देखिए, सेकंड टॉपिक है सहयोग। सहयोग से क्या होता है? कोऑपरेशन। सहयोग का अर्थ होता है मिलके काम करना। बालक छोटी आयु में ही सहयोग करना सीख जाते हैं। पहले बालक अपने परिवार के लोगों का सहयोग करते हैं, आगे चलकर वो अपनी आयु के बच्चों के साथ मिलजुल के काम करते हैं और उनके सहयोग लेते हैं। सहयोग द्वारा बच्चा बड़ा होकर असंख्य सामाजिक परंपराएं, मूल्यों तथा प्रथाओं को सीख जाता है। यानी कह सकते हैं कि समाजीकरण में सहयोग करना बहुत बड़ी भूमिका है। यानी पहले अपने घर परिवार के यानी माता पिता, दादा दादी, भाई बंधु के साथ हेल्प करते हैं, धीरे धीरे स्कूल में जाते हैं तो अपने एज के बच्चों के साथ हेल्प लेना देना करते हैं। इस तरीके से कह सकते हैं कि बाद में वो पूरे समाज का हेल्प करता है, पूरे देश का सहायता कर सकता है। यानी समाजीकरण में सहयोग भी एक बहुत बड़ी भूमिका है। सहयोग के माध्यम से भी समाजीकरण होते हैं। नेक्स्ट क्या है तो संघर्ष। संघर्ष क्या है देख लेते हैं। संघर्ष में क्या है? संघर्ष यानी संघर्ष का अर्थ होता है दो व्यक्ति अथवा दो समूह के बीच में किसी वस्तु को प्राप्त करने की कोशिश या होड़ करना चाहिए। यानी एक तरह से कह सकते हैं कंपटीशन की बात इसमें भी आ रही है। यानी चाहे दो व्यक्ति हो, दो समुदाय हो, दो सदस्य हो, उनके बीच में किसी भी चीज़ को प्राप्त करने की कोशिश करना, होड़ करना यानी कोशिश करना। व्यक्ति को समाज में आगे बढ़ने के लिए संघर्ष करना पड़ता है। बिना संघर्ष करे वह सफलता प्राप्त नहीं कर सकता। इससे व्यक्ति को व्यवहार प्रभावित होता है। इस संघर्ष के द्वारा व्यक्ति की समाजीकरण होते हैं। अतः संघर्ष करना सही में समाज का आवश्यक तत्व है और सभी व्यक्ति को संघर्ष करना ही पड़ता है। बोला गया है कि समाजीकरण में संघर्ष की बहुत बड़ी भूमिका होती है। अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। यानी किस तरीके से कह सकते हैं कि संघर्ष करना चाहिए। अगर संघर्ष करते हैं तो हमारी उपलब्धि बहुत अच्छी होगी, ये उपलब्धि हमारी अच्छी होगी तो समाज के नज़र में हम अच्छे कहलाएंगे, तो समाज में के नज़र में अच्छे कहलाएंगे। तो एक तरीके से कह सकते हैं कि समाजीकरण यानी समाज को आगे बढ़ाने के लिए, किसी चीज़ को प्राप्त करने के लिए समाज का हमें सहायता लेना पड़ता है। तो समाज की सहायता लेने के लिए हमें समाजीकरण होना पड़ता है। तो समाजीकरण कहीं ना कहीं हमारे समाज को निर्माण करने में यानी संघर्ष के माध्यम से भी समाजीकरण यहाँ पे होता है। यानी संघर्ष के माध्यम से ही, संघर्ष के द्वारा ही हम समाजीकरण को आगे बढ़ा सकते हैं। आगे यहाँ दिया गया है आइडेंटिफिकेशन, यानी कह सकते हैं एक तरह से पहचान, अपनी पहचान बनाना। देखिए क्या है, तो एक व्यक्ति द्वारा स्वयं को दूसरे व्यक्ति के अनुसार व्यवहार को ग्रहण करना या ढालने की प्रक्रिया को तादात्म्यकरण यानी आइडेंटिफिकेशन कहलाता है। ज़्यादातर बच्चे आन बच्चे आने पे घर परिवार, आस पड़ोस, सगे संबंधी या आपके मित्र, पारिवारिक सदस्यों के आदि को आइडेंटिफिकेशन तादात्म्यकरण स्थापित करते हैं। अतः तादात्म्यकरण बच्चों में समाजीकरण की प्रक्रिया में विशेष महत्व रखती है। यानी कह सकते हैं कि लोगों के द्वारा अपने सगे संबंधी, दोस्त यार, माता पिता, घर परिवार के द्वारा कह सकते हैं कि एक पहचान बनाना। जैसे मान लेते हैं कि जिस समाज से हम आते हैं तो ये हमारा समाज है, किसी समाज का नाम यहाँ पे नहीं ले सकते हैं। यानी कहने का मतलब है कि हाँ ये हमारे समाज के लोग हैं। यानी एक तरीके से पहचान के माध्यम से, आइडेंटिफिकेशन के माध्यम से उस समाज का विकास करते हैं कि हाँ हम अपने समुदाय का विकास करते हैं। यानी कहने का अर्थ ये है कि आइडेंटिफिकेशन भी एक प्रकार से समाजीकरण की बड़ी, बहुत बड़ी भूमिका है। यहाँ पे कुछ आगे क्या बतलाया गया, बच्चों में समाजीकरण की शिक्षा का योगदान। यानी बच्चे यहाँ पे शिक्षा ग्रहण करते हैं तो समाजीकरण उनके लिए किस तरीके से योगदान करती है, यानी समाजीकरण के माध्यम से शिक्षा का योगदान कैसे है, यानी शिक्षा के योगदान में समाजीकरण किस तरीके से महत्वपूर्ण है, यानी शिक्षा के क्षेत्र में समाजीकरण इम्पोर्टेंट है तो कैसे, समझते हैं सारी बातों को आज हम लोग इस वीडियो में। प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। बच्चों में समाजीकरण की शिक्षा यानी अध्यापक का विशेष योगदान है। यानी समाजीकरण करने में, समाज का निर्माण करने में शिक्षा का तो योगदान है ही, तो शिक्षा देते कौन है, तो अध्यापक। अध्यापक की बहुत बड़ी भूमिका होती है समाजीकरण के निर्माण करने में।
सबसे पहले टॉपिक इसमें है व्यक्तित्व का विकास। जब बच्चा स्कूल अथवा कॉलेज में दाखिला लेता है तो उसके बाद ही विद्यार्थी के व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास होने लगता है। यहाँ बच्चे बहुत से लोगों के संपर्क में आता है। बतलाया गया जैसे ही बच्चा का स्कूल में एडमिशन होता है उसी समय बहुत सारे लोगों से मिलता है, एक दूसरे से बातें करता है, यानी एक तरीके से कह सकते हैं समाजीकरण का उनका स्टार्टिंग हो जाता है। समाजीकरण के प्रोसेस वहाँ पर स्टार्ट हो जाते हैं। जैसे शिक्षकों, मित्रों आदि द्वारा जैसे अध्यापक तथा पुस्तकों को बहुत कुछ ज्ञान प्राप्त करा करता है, सीखता है, इस प्रकार इन सभी द्वारा उनके समाजीकरण में सहायता मिलती है। यानी बच्चा स्कूल जाता है, दोस्तों से मिलता है, शिक्षक से मिलते हैं, बहुत सारे यहाँ पे ज्ञान की बातें होती है। सारी बातों से क्या हुआ, एक तरह से समाजीकरण यानी विद्यालय के नियमों को जानना, विद्यालय में क्या तो समाजीकरण यही तो होती है कि समाज के नियमों को जानना, उनके अनुसार अपने आप को उनके अंतर्गत ढाल लेना, उनके अंतर्गत चलना, उनके अंतर्गत उनके बातों को मानना। तो विद्यालय गया तो विद्यालय की बातों को मानना, विद्यालय की रूल्स को मानते हैं, उनके अकॉर्डिंग वो चलने लगते हैं। यानी एक तरीके से कह सकते हैं कि शिक्षा के द्वारा भी समाजीकरण का योगदान यहाँ पे होने लगे। सेकंड स्टेप क्या है, तो अधिकार तथा कर्तव्यों का ज्ञान। यानी शिक्षा की मदद से बच्चा अपने अधिकार तथा कर्तव्य को ज्ञान हो जाता है। यानी शिक्षा के माध्यम से वो जानता है कि हमारा क्या है, हमारा अधिकार किस पे है, हमारा कर्तव्य क्या है, और फिर वो अपने कर्तव्यों का पालन करने लगता है, अपने अधिकारों को समझ पाते हैं, जिससे उसका समाजीकरण होता है। यानी अपने अधिकार के द्वारा अपने कर्तव्य को मानता है कि हमारा कर्तव्य क्या है, हमारा अधिकार क्या है। जब अपने अधिकार अपने कर्तव्य को जान जाता है तो कह सकते हैं उनके अंदर समाजीकरण के गुण आ जाते हैं। नेक्स्ट क्या है देखते हैं, संस्कृति का ज्ञान। इसमें क्या बतलाया गया संस्कृति के ज्ञान में, देखिए संस्कृति के ज्ञान शिक्षा शिक्षा विद्यार्थी की बच्चे अपनी संस्कृति अथवा अपनी रीति रिवाज, परंपरा, धार्मिक मान्यताएं आदि के बारे में जानते हैं। अतः संस्कृति भी बच्चों के समाजीकरण में बढ़ावा देती है। यानी संस्कृति कहने का मतलब है रीति रिवाज, अपने रीति रिवाज को, परंपरा को, धर्म को जब जान जाता है तो उनके अंतर्गत यानी उनके अंदर एक प्रकार से क्या हुआ तो समाजीकरण के गुण आ गए। यानी अपने नियमों को, अपने समाज के नियम, अपने रीति रिवाज, अपने धर्म के बारे में, अपने परंपराओं के बारे में सारी बातों को वो जान गया। इसका मतलब वो जान गया कि हमारे समाज में किस तरह से नियम है, क्या रीति रिवाज है, क्या परंपरा है, इस सारी बात को वो जान जाता है। नेक्स्ट क्या है, नियमों का पालन। देखिए क्या है नेक्स्ट नियमों का पालन में, विद्यालय में शिक्षा प्राप्त करने के साथ साथ वह विद्यालय द्वारा दिए गए नियमों का पालन करता है। यही नहीं, इस कारण वह अनुशासन में रहने लगता है, जिससे बच्चों को समाजीकरण होता है। जब विद्यालय वो आता है तो विद्यालय के सारे नियमों को मानता है, जो उन विद्यालय के नियम, स्कूल के नियम हैं उनको मानता है, अनुशासित होता है। यानी अनुशासन भी एक प्रकार से क्या है तो समाजीकरण का ही निर्माण करते हैं। नेक्स्ट क्या है, विभिन्न लोगों के संपर्क, यानी स्कूल अथवा कॉलेज में प्रवेश लेने के बाद विद्यार्थी अनेक लोगों के संपर्क में आते हैं, जैसे शिक्षक हैं, उनके विद्यार्थी हैं, अनेक तरीके से विद्यार्थी मिलते हैं। इस प्रकार अनेक लोगों से उनकी सामाजिक संपर्क बन जाता है। स्कूल और कॉलेज समाजीकरण का मुख्य साधन है। बतलाया गया है कि स्कूल के माध्यम से, कॉलेज के माध्यम से बहुत सारे यानी अलग अलग समुदाय के लोग से मिलते हैं, अलग अलग तरीके के लोग से मिलते हैं, सभी से मिलते हैं, सभी तरीके के नियमों को जानते हैं। अनेक तरीके से कह सकते हैं कि स्कूल हो, कॉलेज, शिक्षा संस्थान एक तरीके से बहुत ही बड़े क्या है तो समाजीकरण का एक माध्यम है। नेक्स्ट क्या है, समायोजन, यानी शिक्षा यानी भी कह सकते हैं शिक्षा के माध्यम से, शिक्षा के द्वारा बच्चों में समायोजन की भावना विकसित होती है। शिक्षा काल में बालक एक दूसरे के साथ रहते हैं, अपने विचार को आदान प्रदान करते हैं, अतः इस कारण से बच्चे अपना समायोजन कर लेते हैं। समायोजन का मतलब होता है क्या कह सकते हैं, एडजस्टमेंट, यानी एक दूसरे के साथ किस तरह से मेल खा के, यानी एक दूसरे के साथ कैसे हेल्पफुल, यानी एक दूसरे को सहायता करके कैसे हेल्प करेंगे, एक दूसरे को हेल्प करके अपने आप को समाजीकरण बना सकते हैं। यह स्कूल में उन लोग सीख जाते हैं, यानी मानते कि भी किसी का लंच नहीं, एक दूसरे के साथ मिलजुल के खा लेना, बुक नहीं, एक दूसरे को सहायता कर देना, ये क्या है, एडजस्ट करना सीख लेते हैं विद्यालय में। अब इनके निष्कर्ष को देख लेते हैं। निष्कर्ष क्या कहता है, लास्ट पॉइंट है, इस कारण, निष्कर्ष क्या है, इस कर, इस कारण से बच्चे समाजीकरण में शिक्षा के बहुत महत्वपूर्ण है। शिक्षा के माध्यम से समाजीकरण का बहुत ज़्यादा विकास होता है। विद्यालय में शिक्षा प्राप्त करते हुए बालक को बहुत से गुणों का विकास होता है। वे विभिन्न रीति रिवाज, परंपराओं, अधिकार, कर्तव्य भावना आदि द्वारा अपने ज्ञान की वृद्धि करते हैं। यानी बतलाया गया है कि विद्यालय में आकर वो रीति रिवाज को जानते हैं, परंपरा को जानते हैं, अपने कर्तव्य को जानते हैं, अधिकार को जानते हैं, भावनाओं को जानते हैं, इस सारी बातों को जानते हैं, अपने ज्ञान को वृद्धि करते हैं। यानी कह सकते हैं कि समाजीकरण में विद्यालय की भी बहुत बड़ी भूमिका होती है। ये क्या था तो समाजीकरण की प्रक्रिया और क्या कह सकते हैं तो उनके परिभाषाएं। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.